नमस्कार आप सबका स्वागत हैं देश की राजदानी में बुद्वार रात भूकंप के तेज जट्के महसूस किये गए भारतिय मौसम विभाग के मुताबिक भूकंप का केंद्र उत्तराखंड के रुद्र प्रयाग में था रिक्टर पैमाने पर उसकी तीवरता 5.5 थी दिल्ली एंसियार और उत्राखंड के आलावा हिमाचल, यूपी, हरियाना और पंजाब में भी जट्के महसूस किये गए दिल्ली में करीब 10 से केंद तक भूकंप के जट्के महसूस किये गए बता दें कि इसी साल जून में भी दिल्ली में भूकंप के जट्के महसूस किये गए थे भूकंप बुद्वार रात 8 बचकर 49 मिनट पर आया इसका केंदर उत्तराखंड के रुद्र प्रयाग में जमीन से 30 किमी नीचे था मा ऐसम विभाग के मुताबिक यह moderate intensity का भूकंप था इससे पहले European Mediterranean Seismological Center ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि इस भूकंप का केंदर उत्तराखंड के देहरादून से 111 किमी दूर पूर्व में था रिक्टर स्केल पर इसकी तीवरता 5 थी भूकंप का केंदर रुद्र प्रयाग में था जटके रुद्र प्रयाद के आलावा देहरादून, रिशिकेश, हरिद्वार, चमोली, बागेश्वर, रुद्र प्रयाग, टिहरी, रामनगर में जटके महसूस किये गए यूपी में मेराट, मतुरा और सहारनपुर में भी जटके महसूस किये गए चंडीगर में भी जटके महसूस किये गए प्रिथवी के अंदर साथ प्लेर्स हैं जो लगातार घुम रही है जहां ये प्लेर्स ज्यादा टकराती है बे जॉन फॉल्ड लाइन कहलाता है बार-बार टकराने से प्लेर्स के कोने मूरते हैं जब ज्यादा दबाव बनता है तो प्लेर्स तूटने लगती है नीचे की एनरजी बाहर आने का रास्ता खोचती है इस्टर बेंस के बाद भूकम आता है हिमालियन बेल्ड की फॉल्ड लाइन के कारणे शियाई इलाके में ज्यादा भूकम आते हैं इसी बेल्ड में हिंदू कुछ रीजन भी आता है 2015 के अप्रेल माई में नेपाल में आये भूकम के कारण करीब 8000 लोगों की मौत हुई थी हिमालियन फॉल्ड लाइन पर भारत सरकार की मदद से अमेरिकी वेग्यानिकों ने एक स्टड़ी की थी यह स्टड़ी यूएस जर्ल लिथोस फियर और जेजियार में चपी थी इस स्टड़ी को लीड कर चुके जवाहरलाल नहरू सेंटर फॉर एडवांस्द साइंकिफिक रिसर्च के सी पी राजेंद रंग के मताबिक हिमालेव साथ सौ साल पुरानी फॉल्ड लाइन पर मौजूद है यह फॉल्ड लाइन ऐसे मौहाने पर पहुंच चुकी है जिसकी वज़न से कभी भी वहां ऐसा भुकम्प आ सकता है जो पिछले 500 साल में नहीं देखा गया हो